हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE, MADHYAPRADESH के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे मध्यप्रदेश के डेली करंट अफेयर के बारे में, जिसमें हम बात करेंगे 21 से 30 जून के करंट अफेयर के बारे में। दोस्तों ये वीडियो आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें हमने 40 से प्लस क्वेश्चन लिए हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए है तो आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। तो दोस्तों बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, किस राज्य में नए किराएदार अधिनियम लागू किए गए हैं? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश राज्य में नए किराएदार अधिनियम लागू किए गए हैं। दोस्तों आपको बता दें कुछ इंपोर्टेंट अधिनियमों के बारे में, तो अनुबंध खत्म होने पर तुरंत मकान खाली करना होगा, वरना दो से चार गुना किराया लिया जाएगा। दोस्तों इस अधिनियम का नाम क्या होगा उसके बारे में भी बता दें तो मध्यप्रदेश में आए इस अधिनियम का नाम राज्य सरकार किराएदारी अधिनियम 2020 यानी 2020 होगा। तो ये एक इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएन की विश्व निवेश रिपोर्ट अनुसार 2019 में भारत का विदेशी निवेश कितना रहा है? तो इक्यावन सौ करोड़ रुपए भारत का विदेशी निवेश रहा है। इसी के साथ भारत विश्व में नौवें स्थान पर रहा 2019 में। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। दोस्तों बात आई है यूएन की, तो आपको इसके बारे में बता दोस्तों यूएन का जो फुल फॉर्म होता है वह यूनाइटेड नेशंस होता है, यानी संयुक्त राष्ट्र। यह एक संस्था है, इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और इसका एस्टेब्लिशमेंट 26 जून 1945 में किया गया था। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम में पूछा जाता है। इसके कुल एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं और जो हाल ही में सेक्रेटरी जनरल हैं वह एंटोनियो गुटेरेस है। तो आपको इतना याद रखना है दोस्तों, ये यहाँ का सिंबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अकेडमी अवार्ड्स की स्थगित किए गए हैं, इसका कौन सा संस्करण का आयोजन 2020 में किया जाना था? तो 2020 में अकेडमी अवार्ड का जो संस्करण है वह तिरानवेवां संस्करण आयोजन किया जाना था, लेकिन अब ये अप्रैल 2021 में किया जाएगा। दोस्तों अकेडमी अवार्ड को ऑस्कर अवार्ड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईएमडी की विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो इस लिस्ट में भारत का तैंतालीसवां स्थान रहा है। वहीं अगर बात करें पहले स्थान की, तो सिंगापुर विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक में यानी वर्ल्ड ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स में सिंगापुर पहले स्थान पर रहा है और भारत तैंतालीसवें स्थान पर रहा है। दोस्तों ये आईएमडी की फुल फॉर्म क्या होती है आपको इसके बारे में बता दें तो इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट, ये आईएमडी की फुल फॉर्म होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत किस ग्रुप का पार्ट बना है? तो इसका सही ऑप्शन है जीपीएआई। भारत हाल ही में जीपीएआई ग्रुप का पार्ट बना है। दोस्तों इसका फुल फॉर्म आपको बता दें तो global partnership on artificial intelligence, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को जो ग्रुप बना है उसमें अब भारत भी ऐड हो चुका है। इसमें कौन-कौन से देश पहले से इसके हिस्से हैं तो आपको उसके बारे में बता दें तो USA, UK, Japan, Canada, France, New Zealand, South Korea, ये सभी देश पहले से ही जीपीएआई के सदस्य हैं। वहीं भारत को भी इस ग्रुप में ऐड किया गया है 2020 में। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत को यूएन सुरक्षा परिषद की स्थायी सदस्य के रूप में कौन सी बार चुना गया है? तो भारत को आठवीं बार यूएन की सुरक्षा परिषद की अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है यूएन में कुल पाँच स्थायी सदस्य हैं। इसके अलावा कुछ और दस अस्थायी सदस्यों को चुना जाता है, जिसमें भारत को आठवीं बार चुना गया है। दोस्तों आपको बता दें एक सौ तिरानवे में से एक सौ चौरासी वोट भारत को मिले हैं। इसी के साथ भारत आठवीं बार यूएन सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व योगा दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 जून को विश्व योगा दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यूएन के द्वारा 2015 में विश्व योगा दिवस की शुरुआत की गई थी। दोस्तों हमारे देश से ही यानी भारत से ही योग की शुरुआत की गई है। 2020 में जो योग दिवस की थीम है उसको भी आपको याद रखना है। तो yoga at home, yoga with family, ये विश्व योग दिवस की थीम रखी गई है 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने केजी से लेकर पांचवी तक की ऑनलाइन क्लासेस पर रोक लगाई है? तो हमारे मध्यप्रदेश में केजी से पांचवी तक की ऑनलाइन क्लासेस पर रोक लगाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भोपाल का नया कलेक्टर किसे चुना गया है? तो अविनाश लवानिया को भोपाल का नया कलेक्टर चुना गया है। इन्हें तरुण पिथौड़े की जगह है भोपाल का कलेक्टर बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें अविनाश लवानिया 2009 के आईएएस अधिकारी हैं। अब बात आई है भोपाल डिस्ट्रिक्ट की यानी भोपाल जिले की, तो आपको मैप में भोपाल के बारे में बता दें और इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की भी हम चर्चा करेंगे। तो मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है भोपाल, भोपाल का ये बड़ा मैप दिया है। दोस्तों आप देख सकते हैं, ऑनलाइन भी आप मैप सर्च करके देखा करें, बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों मैप देखना। तो सबसे पहला फैक्ट है मध्यप्रदेश का झीलों और पहाड़ों पर बसा शहर है। सबसे ज्यादा घनत्व आपदा प्रबंधन संस्थान की स्थापना और वन विहार नेशनल पार्क, ये सभी भोपाल में ही स्थित हैं। 1960 में ब्रिटेन की सहायता से भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स की स्थापना की गई थी। देश का प्रथम मॉडल ब्लड बैंक बनाया गया है भोपाल में। प्रदेश का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र लगाया गया है भोपाल में। चार्ल्स कोरिया के द्वारा भारत भवन की स्थापना की गई थी 1982 में। भारत का सबसे बड़ी मस्जिद ताजुल मस्जिद भोपाल में ही बनाई गई है और प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय जिसे 1985 1985 में बनाया गया था, यह भी भोपाल में ही स्थित है। तो दोस्तों ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट थे भोपाल के बारे में, आपको याद रखने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा कौन सी योजना लॉन्च की गई है? तो गरीब कल्याण रोजगार अभियान, यह योजना केंद्र सरकार के द्वारा लॉन्च की गई है। इसे प्रधानमंत्री मोदी ने बिहार से लॉन्च किया है। छह राज्यों के 116 जिलों में 125 दिन सार्वजनिक कार्य करवाने के लिए यह योजना लॉन्च की गई है। अब ये छह राज्य कौन कौन से हैं? तो मध्यप्रदेश, राजस्थान, यूपी, बिहार, झारखंड और उड़ीसा। इन छह राज्यों में यह योजना फिलहाल लॉन्च की गई है और इन्हें 125 दिन का रोजगार देना कंपलसरी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय वायुसेना रूस से कितने विमान खरीदेगी? तो इसका सही ऑप्शन है कुल 33 विमान। 33 विमान भारतीय वायुसेना रूस से खरीदेगी। दोस्तों इसमें 21 मिग 21 विमान होंगे और वहीं बात करें 12 एम के आई विमान भी होंगे। इनकी कुल लागत 6000 करोड़ रुपए रखी गई है। दोस्तों बात आई है रूस की, तो आपको मैप में रूस के बारे में बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है रूस। दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा देश है रूस क्षेत्रफल के अनुसार। बात करते हैं इसकी राजधानी की, तो मॉस्को रूस की राजधानी है। राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, यहाँ के प्रधानमंत्री हैं मिखाइल मिशुस्तिन और मुद्रा है रूसी रूबल। तो इतना आपको रूस के बारे में याद रखना है। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट दोस्तों आपको ये याद रखना है कि ये एकमात्र ऐसा देश है जो दो कॉन्टिनेंट में फैला है, एक तो एशिया और दूसरा यूरोप महाद्वीप में रूस का एरिया आता है। Next question, R I C conference में भारत की ओर से कौन हिस्सा लेगा? तो इसका सही ऑप्शन है एस जयशंकर। एस जयशंकर जो भारत के विदेश मंत्री हैं, यह आरआईसी कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लेंगे। दोस्तों अब ये आरआईसी कॉन्फ्रेंस क्या है तो आपको इसके बारे में बता दें। आरआईसी कॉन्फ्रेंस का फुल फॉर्म होता है रसिया, इंडिया और चाइना कॉन्फ्रेंस। ये इस कॉन्फ्रेंस में 2020 में एस जयशंकर साहब ने हिस्सा लिया है। दोस्तों आपको बता दें इसकी शुरुआत 2002 से की गई थी और 2020 में इसका आयोजन रसिया में किया जा रहा है, जहां पर एस जयशंकर भारत की ओर से हिस्सा लेंगे। तो इतना आपको इसके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय लोक वित्त और नीति संस्थान का चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो उर्जित पटेल को राष्ट्रीय लोक वित्त और नीति संस्थान का चेयरमैन बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें ये पूर्व आरबीआई गवर्नर रह चुके हैं। इन्होंने 10 दिसंबर 2018 को आरबीआई के गवर्नर पद से इस्तीफा दिया था, लेकिन अब हाल ही में इन्हें National Institute of Public Finance and Policy का चेयरमैन बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिलायंस इंडस्ट्रीज हाल ही में कितने रुपए जोड़कर कर्ज मुक्त हुआ है? तो रिलायंस इंडस्ट्रीज जो भारत की एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, इसने एक दशमलव छह आठ लाख करोड़ रुपए जोड़कर यह कर्ज मुक्त हुई है। दोस्तों आपको बता दें ग्यारह दशमलव एक पांच लाख करोड़ रुपए मार्केट कैप करने वाली भारत की पहली कंपनी बन चुकी है रिलायंस इंडस्ट्रीज। दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज में फेसबुक के द्वारा भी कुछ हाल ही में कर्जा दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल मंत्रालय देश में कितने खेल सेंटर खोलेगा? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है 1000 खेल सेंटर खेल मंत्रालय पूरे देश में खोलेगा, जिससे खेलों को बढ़ावा मिल सके, इसलिए इन 1000 खेलों सेंटर का उद्घाटन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में इनोवेशन चैलेंज पोर्टल की शुरुआत हुई है? तो यह है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश राज्य में इनोवेशन चैलेंज पोर्टल की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम थी एवरी एक्शन काउंट। ये थीम आपको याद रखनी है। और वर्ल्ड रिफ्यूजी डे सेलिब्रेट किया जाता है 20 जून को। Next question, J S W cement का ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है राहुल द्रविड़ और सौरभ गांगुली। इन दोनों को जे एस डब्ल्यू का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। दोस्तों आपको बता दें, सौरभ गांगुली हाल ही में बीसीसीआई के अध्यक्ष भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत मध्यप्रदेश के कितने जिलों को चुना गया है? तो इस योजना के अंतर्गत 24 जिलों को चुना गया है। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में गरीब कल्याण योजना के बारे में आपको डिटेल में बता दिया था, जिसमें 6 राज्यों के 116 जिलों को चुना गया था, जिसमें मध्यप्रदेश के 24 जिलों को इसके अंतर्गत चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में दास प्रथा से मुक्त का पर्व शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है यूएसए। यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में दास प्रथा से मुक्त का पर्व हाल ही में शुरू हुआ है। दोस्तों इस पर्व को जीन जून तीर्थ के नाम से जाना जाता है। आपको बता दें, इस पर्व की शुरुआत 1866, 1866 में की गई थी। एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको ये याद रखना है, यह जून के महीने में मनाया जाता है प्रति साल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व संगीत दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 21 जून को विश्व संगीत दिवस यानी वर्ल्ड म्यूजिक डे सेलिब्रेट किया जाता है। दोस्तों इस दिवस की स्थापना 1981 में यानी 1981 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस कंपनी द्वारा कोरोना के इलाज को ड्रग रेमडेसिविर लॉन्च किया गया है? तो इस कंपनी का नाम है हेटेरो। हेटेरो कंपनी के द्वारा ड्रग रेमडेसिविर लॉन्च किया गया है। दोस्तों इसका नाम, जो इससे दवा बनेगी उस दवा का नाम कोविफोर होगा। दोस्तों एक खुराक छह हजार रुपए की बेची जाएगी। तो ये एक इंपोर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। यह भारत में ही बनाया गया ड्रग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की कौन सी संस्था विश्व की प्रमुख समाज सेवा संस्था में शामिल हुई है? तो भारत की रिलायंस फाउंडेशन जो एक प्रमुख संस्था है, जो समाज सेवा संस्था है, यह विश्व की प्रमुख समाज सेवा संस्थाओं में शामिल हुई है। दोस्तों ऐसी हाल ही में अमेरिका की पत्रिका जो टाउन एंड कंट्री के नाम से प्रसारित की जाती है, उसके द्वारा बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्कृष्ट काव्य भूषण सम्मान किसे दिया गया है? तो अशोक मिजाज जो सागर के रहने वाले हैं, इन्हें उत्कृष्ट काव्य भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है। दोस्तों उत्कृष्ट काव्य भूषण सम्मान यह जबलपुर की काव्यांजलि साहित्यिक ग्रुप के द्वारा दिया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांस द्वारा भारत को कोविड 19 के दौरान कितने रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है 200 मिलियन यूरो। 200 मिलियन यूरो की सहायता फ्रांस के द्वारा भारत को की गई है, वो भी कोविड 19 के दौरान। दोस्तों बात आई है फ्रांस की, तो आपको मैप में फ्रांस के बारे में बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है फ्रांस। फ्रांस की राजधानी है पेरिस। यहाँ के राष्ट्रपति हैं इमानुएल मैक्रोन। यहाँ की दो मुद्राएं हैं, तो पहली है यूरो और दूसरी है सी एफ पी फ्रैंक। ये दोनों मुद्राओं के बारे में आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए मोस्ट I am P है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व हाइड्रोग्राफी डे कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 21 जून को विश्व हाइड्रोग्राफी डे मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम रखी गई है, उसके बारे में आपको याद रखना है। थीम है हाइड्रोग्राफी एम्बलिंग एंटोनमस टेक्नोलॉजीज। ये थीम रखी गई है विश्व हाइड्रोग्राफी डे की, जो 21 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लूमबर्ग इंडेक्स की अरबपतियों की लिस्ट में भारत के मुकेश अंबानी का कौन सा स्थान है? तो ब्लूमबर्ग के अनुसार मुकेश अंबानी का स्थान ग्यारहवां है। वहीं बात करेगा फोर्ब्स के अनुसार मुकेश अंबानी का नौवां स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य की कॉलेज में छात्रों को जनरल प्रमोशन दिया गया है? तो मध्यप्रदेश में, मध्यप्रदेश के कॉलेज के सभी छात्रों को जनरल प्रमोशन दिया गया है मध्यप्रदेश सरकार के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में राजेंद्र गोयल का निधन हुआ, ये कौन थे? तो दोस्तों ये क्रिकेटर थे। यहाँ पर कौन है कहीं नहीं, ये थे एक क्रिकेटर, ये महान क्रिकेटर थे। दोस्तों इनका रिकॉर्ड है रणजी में सबसे ज्यादा छह सौ सैंतीस विकेट लेने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूसी विजय परेड में भारत की ओर से किसने हिस्सा लिया है? तो भारत की ओर से राजनाथ सिंह ने रूसी विश्व विजय परेड में हिस्सा लिया है। दोस्तों आपको बता दें राजनाथ सिंह वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री हैं और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है गाजियाबाद। ये गाजियाबाद से सांसद हैं। इन्होंने रूसी विजय परेड में भारत की ओर से हिस्सा लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो सौ चौरासी साल में पहली बार किस भगवान की रथ यात्रा कर्फ्यू में निकाली गई है? तो भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा दो सौ चौरासी वर्ष में पहली बार कर्फ्यू के दौरान निकाली गई है। दोस्तों आपको पता है भगवान जगन्नाथ का मंदिर उड़ीसा के पुरी में स्थित है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है कि दो सौ चौरासी साल में पहली बार उनकी रथ यात्रा कर्फ्यू में निकाली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 23 जून को इंटरनेशनल ओलंपिक दिवस शुरू मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 1948 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादाजी धूनी वाले मंदिर और इस वर्ष मेला यहाँ नहीं लगाया जा रहा है, ये किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों ये मध्यप्रदेश के खंडवा जिले में स्थित है। यानी दादाजी धूने वाले का मंदिर मध्यप्रदेश के खंडवा जिले में स्थित है। यहाँ प्रतिवर्ष मेला लगाया जाता था, जो कोविड 19 के दौरान 2020 में नहीं लगाया जाना है। दोस्तों बात आई है खंडवा की, तो आपको इसको मैप में बता दें और जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं खंडवा के वो मैंने आपको लिख के दिए हैं, तो उनको भी आप पढ़ें और याद करें। दोस्तों उन्हीं से क्वेश्चन बनता है।
दोस्तों, सबसे पहले तो आपको मैप में खंडवा के बारे में बता दें। आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन जो ब्लैक ब्लैक दिख रही है, ये खंडवा की है। मध्यप्रदेश के मैप में ये खंडवा है। वहीं इसका बड़ा मैप भी आपको लगाया है, वो भी आप देख सकते हैं। पहले फैक्ट की बात करें तो सर्वाधिक कपास का उत्पादन मध्यप्रदेश में खंडवा में ही होता है। ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग जो बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है, यह नर्मदा नदी के तट पर खंडवा में ही स्थित है। अभिनेता अशोक कुमार और किशोर कुमार का जन्म भी खंडवा में ही हुआ था। पुनासा बाँध, जिसे इंदिरा गांधी बाँध के नाम से जाना जाता है, यह नर्मदा नदी पर बनाया गया है, जो खंडवा में स्थित है। ओमकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान भी खंडवा में ही स्थित है। माखनलाल चतुर्वेदी और सुभद्रा कुमारी चौहान का कर्म स्थल भी खंडवा ही था। प्रदेश का एकमात्र गांजा उत्पादक जिला है खंडवा। नेक्स्ट इंपोर्टेंट फैक्ट है, देश का पहला जल सत्याग्रह घोपला गाँव में हुआ था। ये मोस्ट आईएमपी फैक्ट है, आपको याद रखना है, एग्जाम में इससे ही क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, बुंदेलखंड दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 25 जून को बुंदेलखंड दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, ये बुंदेलखंड एरिया कहाँ पर पड़ता है, आपको इसके बारे में बता दें। तो मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है बुंदेलखंड का एरिया जो मध्यप्रदेश और उत्तर प्रदेश के जिलों को मिलाकर बनाया गया है। दोस्तों, आपको बता दें ये कोई राज्य नहीं है, यह एरिया है जो बुंदेलखंड के नाम से जाना जाता है। इसमें मध्यप्रदेश के कौन-कौन से जिले आते हैं तो आपको बता दें दतिया, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, दमोह और सागर, ये सभी जिले मध्यप्रदेश की तरफ से बुंदेलखंड के अंतर्गत आते हैं। वहीं बात करें यूपी के तो ललितपुर, झांसी, जालौन, हमीरपुर, महोबा, बांदा और चित्रकूट, ये सभी जिले उत्तर प्रदेश की तरफ से बुंदेलखंड के एरिया में जोड़े जाते हैं। तो आपको मैं बता दूँ कि ये बुंदेलखंड का मैप है, आपको इसके बारे में याद रखना है। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन बन सकता है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मध्यप्रदेश का कौन सा जिला है जो बुंदेलखंड एरिया के अंतर्गत आता है, तो ये सभी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश यूएन आर्म्स ट्रीटी ज्वाइन करेगा? तो ये है चाइना, यानी चीन यूएन की आर्म्स ट्रीटी को ज्वाइन करेगा। बात आई है चीन की, तो मैप में आपको इसके बारे में मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है चाइना, इसकी राजधानी है बीजिंग, राष्ट्रपति है शी जिनपिंग और मुद्रा है रेनमिनबी। तो आपको इतना याद रखना है। हाल ही में दोस्तों चीन के उनसठ यानी 59 ऐप्स को भारत में ब्लॉक किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने आइलैंड के नाम में बदलाव किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है जापान। जापान के द्वारा हाल ही में कुछ आइलैंड्स के नाम में बदलाव किए गए हैं। दोस्तों आपको बता दें एक इंपॉर्टेंट फैक्ट कि जो आइलैंड के नाम में बदलाव किए गए हैं वो विवादित क्षेत्र हैं चीन के साथ, यानी चाइना और जापान दोनों इस इन आइलैंड पर अपना कब्जा बताते हैं। दोस्तों बात आई है जापान की, तो आपको मैप में इसके बारे में जरूर बता दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है जापान। जापान की राजधानी है टोक्यो और जापान के सम्राट है नारुहितो। यहाँ के प्रधानमंत्री हैं शिंजो अबे और मुद्रा है जापानी येन। आप देख पा रहे होंगे ये है मैप में जापान।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यप्रदेश के किस जिले में चौराहों पर इमरजेंसी कॉल बॉक्स लगाए जा रहे हैं? तो मध्यप्रदेश के सागर जिले में इमरजेंसी कॉल बॉक्स लगाए जा रहे हैं चौराहों पर। बात आई है सागर की तो आपको मैप में सागर के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट भी बता दें, साथ में इसकी लोकेशन के बारे में भी बात करेंगे। तो मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है मध्यप्रदेश का सागर। दोस्तों सागर का पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यह भारत का हृदय कहा जाता है। मध्यप्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में ही स्थित है। सती प्रथा का प्रथम उल्लेख एरण जो सागर में मिलता है। नापतोल प्रशिक्षण संस्थान और स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स की स्थापना सागर में ही की गई है। प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य नौरादेही सागर में ही स्थित है। बीना तहसील में ऑयल रिफाइनरी लगाई गई है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं सागर के बारे में। हाल ही में किस देश ने भारत के कई तरह के वीजा पर रोक लगाई है? तो ये देश है यूएसए। हाल ही में यूएसए के द्वारा भारत के वीजाओं पर रोक लगाई है। इन वीजाओं में एच वन वीजा और एन वन वीजा है। दोस्तों इनका दावा किया गया है कि अमेरिका के नागरिकों को पाँच दशमलव दो पाँच लाख नौकरियाँ मिलेंगी। अगर भारत के वीजा पर रोक लगाई जा रही है तो इससे वहाँ पर इतनी नौकरियाँ मिलने की संभावना है। दोस्तों बात आई है यूएसए की तो आपको मैप में इसके बारे में जरूर बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है यूएसए यानी इस यूनाइटेड स्टेट अमेरिका। यहाँ की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी, राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप, यहाँ की मुद्रा है यूएस डॉलर। दोस्तों अब बात करें यहाँ के रेगिस्तान यानी डेजर्ट की तो great basin desert, Sonoran desert और मोजाव डेजर्ट यहाँ की प्रमुख रेगिस्तान है। वहीं बात करें अगर झीलों की तो सुपीरियर झील, हुरन झील, मिशिगन झील, ग्रेट सॉल्ट लेक ये यहाँ की प्रमुख झीलें हैं। तो आपको इनके बारे में भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना है, आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे मध्यप्रदेश के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो ये है आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल को मध्यप्रदेश के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। वहीं भारत मध्यप्रदेश के राज्यपाल जो लालजी टंडन है, ये बीमारी के कारण जूझ रहे हैं, हॉस्पिटल में भर्ती हैं, जिस कारण मध्यप्रदेश का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है आनंदीबेन पटेल को। दोस्तों आपको बता दें आनंदीबेन पटेल वर्तमान में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल हैं। वहीं बात करें आचार्य देवव्रत की तो ये गुजरात राज्य के राज्यपाल हैं और जगदीश मुखी ये असम के राज्यपाल हैं। तो आपको इन सभी के बारे में इतना याद रखना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का करंट अफेयर का वीडियो, जिसमें हमने बात की 20 से 30 जून के करंट अफेयर के बारे में। ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों परिवारजन के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इस आईडी पर हमें मेल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो अगर आप मेरे चैनल से पढ़ाना चाहते हैं तो आप इस आईडी पर मेल कर सकते हैं। दोस्तों हमारे चैनल का नाम है स्टडी यूनिवर्स। अगर आपको पीडीएफ चाहिए, इसके अलावा आप कहीं भी जुड़ना चाहते हैं हमसे तो सारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए हैं, वहां से आप हमसे ऐड हो सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।